पश्चिमी उतर प्रदेश का जिला मुरादाबाद में लगातार प्रदूशन बढ़ता ही जा रहा है जिससे लोगों को काफी सारी समस्याय आ रही है आज मुरादाबाद जनपद के Air Quality Index 475 पहुँच गई है जिससे बुज़ूर्ग और बच्चों को सांस लेने में काफी समस्या आ रही है जिसको देखते हुए नगर निगम लगातार जनपद में पानी का छिरकाव करा रहा है और प्रदूशन विबाग भी प्रदूशन करने वालों पर अधिकारी कारिवाही की बात कर रहा है और जनपदा से अपील कर रहा है कि आप सभी लोग मास्क का इस्तिमाल करें और प्रदूशन जो कर रहा हो उसकी विबाग को जानकारी दें साथ ही बढ़ रहे है प्रदूशन से बुज़ूर्गों और बच्चों को सांस लेने में समस्या हो रही है और डॉक्टर की माने तो जनपद में अलग-अलग तरीके की बीमारिया पैर पसार रही है मुरादबाद जनपद में बढ़ते प्रदूशन से सुभा के समय विजिबलेटी पूरी तरीके से खत्म हो गई जिससे राहगीरों को काफी परेशानिय का सामना करना पड़ रहा है दिलिफ सिंग आज मौसम ने करवट बदली है क्या कहना चाहिए जानक अजनक शडनली बहुत ही बहुत बहुत रहे हैं बिल्कुल विजिबल्टी खतम है आधा तो धूमा धूर भूल बहुत रोल देगे शेहर मुना दाबाद माद माद तो इसमें लोग गुजरते हैं क्या इतियात बरतना चाहिए लोग इसमें गुजरना मना है लेकिन अन्जीडली कभी चैसे गुजरते हैं से भी हो जाते हैं और इस ट्रम तो विजिबल्टी बिल्कुल नहीं है अब ये थोड़ा कम चल लेंगे संचालन कम हो रहा है इस वह से यह है कि थोड़ा सा रैसे तो घैर कानून निये इस तो निकलना पर भी साबदानी से निकलना चाहिए इस तो अजिए निए रहा है बि दूश्टर की मुरादाबाद में प्रदूशंट की बेहता देनिये है एर कश्टराटी इंडेक्स विम्रादाबाद का बेहता गिरा हुआ है और बहुत चयादा दिन और रात दोनों ही समय मुझ जादा धुण व्यापदा जिससे पज़ु पक्च्चों को दिक्शत हो ही यह साथ-साथ जो बुजूर्ग लोग है और जो बच्चे हैं जो मास्क नहीं लगाते हैं समान में घर में भी रहे हैं मार्किट से जुड़ेवे जो घर मकान है उनको ज्यादा मुझको लगता है कि लंग सेफेक्ट होगा जैसा कि अब धुन इससमें हम लोग देख रहे हैं प्रशाचन का इष्म alzno n sa zero tolerance पर खल नहीं हो रहा है जैसा होना चाहिए विलकुल अन्यमस्ता सितर पर वो रहा है लगातार बढ़ रहे प्रदूशन, मुरादाबाद की जनता को चिंता का विशे बना हुआ है, क्योंकि लोगों को सांस लेने में परिशानी आखों में जलन की समस्या आम हो गई है, साथ ही सड़क पर प्रदूशन करके चल रहे वाहनों से भी लोगों को सांस लेने में समस्य हो रही है प्रदुशन विभाग और नगर निगम का दावा है कि जल्द ही सब कुछ सामानी हो जाएगा अब देखना ही होगा कि कब तक जन्पदवासियों की इस समस्या का हल होता है जी सर क्या नाम है अपका टॉक्टर इज्वान पाशा अब जैसे तरीके से मुर्दवाद में एक यू आई बढ़ ला है किस तरीके मरीज आ रहे हैं आपकी वास किस तरीके से वो लोग अपना बचाप करें आप एक डॉक्टर है मुर्दवास से क्या अपील करेंगे मेरी अपील जनता से यही रहेगी कि वो फोड़ाता अपना साफसफाई कर ध्यान दें मास्क कंटीनू लगाएं और हासों की साफसफाई रखें और जो यह आजकल की कच्रा है इसको ना जलाएं और जो फ्रैक्ट्रूस है उनने वाला जो दुवाँ है इसकी रोप पंकी ज प्रैक्ट्रूस है इसके लिए हमने बढ़ने इसके लिए बड़ी रनीती के साथ काम कर रहे हैं एक तो जितना सेंदी वेस्ट रोड़ों पड़ा है उन पर चलान कर रहे हैं जहां पर गंदगी पूरा जिला रहा है कल भी हमने तीन लोग नोटी सारी किया पर सुबी हमने नोटी सारी कराया और आज भी सहर में जगे-जगे हम छिड प्रांटेशन, शिर्ताव और उसमें रोड़ सुपिंग मशीन के माध्यम से हम पूरे सहर को सपाय कराने के तर अगरी सहरे हैं आगे ये कंटिनियू फिछे कुछ महेने से चल रहा है और आगे भी कंटिनियू चलेगा और इस से विशेज ध्यान दिये दा रहे हैं जिसर लगतार मरदबाद में जो ये ट्रॉडल टिंटेक्स है वो लगतार बढ़ ले इसको रूपने लिए क्या प्रियास कर रहा है जो प्रोडूर्शन को लेकर शेहर वासु से क्या अपील करेंगे प्रयास करें तो दो आपके प्रस्त्त की क्या प्रयास करें जा रहे हैं हम लोग प्रियास करेंगे व्यायाईSONS काउं को ठीक से संचालिद करें नगर निगाम द्वारा सखंद रूप से जो है जल्चड़काओं करा जा रहा है जिससे की धूल ना उड़े जादा और यहां पर जो मुख्यता समस्या है वो पी एम 2.5 से है जो की वाहनों से जनित होती है इसके लिए यहां पर पुल अभी ब कारवाईयां करी जा रही है तुसरा अपील में जहां तक संदर्व है तो मैं शहरवासियों से अपील करूंगा कि वाहनों का इस समय कम से कम जोग करें अगर आपके आसपास पूड़ा जला आ है तो उसकी तर्कान नगर निगम को सूचना दे और एक अच्छे नागरी होने का परच्छे दे अगर अस्पताल कच्रा जलाए पाए जाते हैं तुस पर नगर निगम कारवाई करता है अपने इस तर से और यदि उनमें बाइविटकल वेस जलाए जाता है और मामला हमारे सग्यान में आता है तो अम लोग उस पर कारवाई करते हैं